हो गया। Welcome again, welcome to the series of communication skill. पिछले क्लासेस में हम लोगों ने पढ़ा था Communication प्रोसेस, उसकी नीड, उसका एनालिसिस। अगर आपने नहीं देखी है तो पहले वो वीडियो देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं वो कौन-कौन से तरीके हैं जिनका इस्तेमाल करके हम लोग Communication को इफेक्टिव बना सकते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। तो देखिए, जो जो तरीके हैं उनका मैं पॉइंट्स वाइज मैं बताता जाऊंगा, और लिखने का तो आप लिख सकते हैं, बस पता चल जाए एक बार तो भाई आप लिख सकते हैं, इतना उम्मीद तो है, इतने भरोसा है। तो देखिए, Communication मतलब मैंने बताया था Communication क्या होता है, टू वे प्रोसेस होता है। एक ने बोला, दूसरे ने सुना, फिर दूसरा बोलेगा, पहला सुनेगा, ऐसे चलता है, ठीक है, Communication. तो देखिए, अब मान लीजिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ तो मैं क्या-क्या ख्याल रखूंगा, यही है, यही है इसका इफेक्टिव बनाने का तरीका, मतलब प्रभावित बनाने का तरीका, है ना। तो जो मैं बोल रहा हूं उसमें सबसे पहले क्या कि जो इररेलिवेंट फैक्ट्स हैं, इररेलिवेंट फैक्ट्स मतलब वो फैक्ट जो उस बात से, के ता, से ताल्लुक नहीं रखते हैं। मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ कि मैं, हम दोनों मिलकर के बात कर रहे हैं यूनिवर्सिटी, अपनी यूनिवर्सिटी के बारे में कि RGPV कैसे करती है, RGPV कैसे करती है। मैंने उठा करके घुसेड़ दिया कोई दूसरी यूनिवर्सिटी की दूसरी बातें, तो सामने वाला जो है वो दरकिनार हो जाएगा, वो छूट, वो पीछे हट जाएगा, उस बात को, उस बात में नहीं आएगा, ठीक है। अब दो लोग मान लीजिए पॉलिटिकल बहस कर रहे हैं, तीसरा कोई पॉलिटिकल बहस नहीं करना चाह रहा, तो वो उससे दरकिनार हो जाता है। तो सेंडर को ये बात ख्याल में रखना चाहिए कि रिसीवर को क्या चाहिए, इररेलिवेंट फैक्ट्स नहीं डालना है। इररेलिवेंट फैक्ट्स मतलब वो बातचीत जिस टॉपिक पे बातचीत हो रही है उसको छोड़कर दूसरे टॉपिक की बहस बीच में उसके पॉइंट्स नहीं लाने हैं। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, एक ही बात को दोबारा दोबारा नहीं कहना है, सामने वाला बोर हो जाता है, ठीक है, ये अक्सर ऐसा होता है। एक ही बात को बार बार दूसरे तरीके से नहीं कहना है, बस। तीसरा पॉइंट, प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन रखना है, मतलब एक बात बोला, उसके बाद दूसरा बोला, फिर तीसरा बोला, ये आपको तय करना पड़ेगा पहले क्या कहें, फिर दूसरी बात क्या कहें, फिर तीसरी बात क्या कहें, फिर चौथी बात क्या कहें। मान लीजिए किसी चीज के बारे में आप डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं लेट सपोज कि हम डिप्लोमा के बारे में डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है, डिप्लोमा के बारे में डिस्क्राइब कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं डिप्लोमा का इंस्ट्रक्शन दूंगा, थोड़ा सा छोटा सा एक इंट्रोडक्शन दूंगा, ठीक है, डिप्लोमा के बारे में कि डिप्लोमा होता क्या है। फिर उसमें बताऊंगा कि ये ये ब्रांचेज होती हैं, फिर उन ब्रांचेज के बारे में छोटा छोटा सा बताऊंगा, फिर उसके बाद उसमें बताऊंगा कि आपको जो चॉइस करना हो तो ये वाला, इसमें ये फायदा, इसमें ये फायदा, इसमें ये फायदा, इसमें ये फायदा।
है ना। ऐसे प्रॉपर वाइज बताता जाऊंगा, प्रॉपर तरीके से। अब मैं सबसे पहले ही उठा करके बता दूं कि कंप्यूटर में ये होता है, फिर मैं बताऊं कि डिप्लोमा ये होता है, तो ये इनऑर्गेनाइज भी हो गया, फिर किसी को म-, मन भी नहीं लगेगा, सामने वाले को सुनने में मन भी नहीं लगेगा। तो इसलिए, अ, Communication प्रोसेस जो होता है उसमें एक, एक प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन रखते हैं कि ये बताना है, फिर ये बताना है, फिर ये बताना है, फिर ये बताना है। उसके बाद वर्ड्स, शब्द का सही चयन, वर्ड्स का सही सही एकदम प्रॉपर यूज, इस्तेमाल, अच्छे तरीके से शब्द चुने जाएं, अच्छे अल्फाज चुने जाएं, जो कि सामने वाले को सुनने में भी अच्छा लगे और समझ में भी आए। सबसे बड़ी बात यह है, ठीक है। अब पता चला, अब पता चला कि कोई ऐसा बहुत हाई लेवल का वर्ड इस्तेमाल कर लिया जो सामने वाले को समझ में ही नहीं आ रहा है, तो ऐसा भी नहीं करना है, ठीक है। प्रॉपर वर्ड इस्तेमाल करना है और बहुत घटिया शब्द भी इस्तेमाल नहीं करने जो सामने वाले को बुरा ही लग जाए, है ना। अवॉइड वेग एक्सप्रेशंस। देखिए इससे क्या होता है, इससे ये होता है सामने वाला आपका एक एक्सप्रेशन तो झेल लेगा, दूसरा भी झेल लेगा हो सकता है, लेकिन तीसरे चौथे एक्सप्रेशन से फिर वो साइड लगा देगा, यार ये क्या कर रहा है। तो जब भी आप किसी चीज को समझाएं तो एक्सप्रेशंस ऐसे दें कि जैसे मैं हाथ मूव कर रहा हूं, मैं हाथ ऐसे मूव कर रहा हूं, नॉर्मली लोग बात करते वक्त मैं भी ऐसे हाथ मूव करता हूं। अब हाथ इधर जाने लगूं उधर जाने लगूं तो एक वीडियो के बाद दूसरा वीडियो नहीं देखने वाला, कोई भी, कोई भी नहीं देखने वाला। तो इस तरीके से कोई वेग एक्सप्रेशन, ऐसा एक्सप्रेशन जिससे कि सामने वाला, अ, या तो नाराज हो सकता है या उसको अच्छा नहीं लगता है, तो वो अवॉइड किया जाए Communication में, ठीक है। इसके, अ, और फ्रेजेस का इस्तेमाल किए जाए, फ्रेजेस तो समझ ही रहे हैं, छोटे-छोटे जो फ्रेजेस मुहावरे होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाए, वो बड़ी-बड़ी बात को छोटे-छोटे लफ्जों में समझाने के काम करते हैं। The next point is, uh, stiff language का इस्तेमाल करना थोड़ा कम किया जाए। जैसे मैंने अभी बोला, वो लफ्ज इस्तेमाल, कड़वे शब्द इस्तेमाल नहीं किए जाए, वो लफ्ज इस्तेमाल नहीं किए जाए जिससे सामने वाले को बुरा लग जाए, ये इस्तेमाल नहीं किए जाए, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट वन इज, uh, हाँ, एक और बात ये कि टेक्निकल वर्ड का बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाए। मान लीजिए मैं आपको इस तरह, समझा रहा हूँ, समझाते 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 जब मैंने इतने आसान आसान लफ्जों में समझाया, मान लीजिए इसी बात को मैं बहुत टेक्निकल लैंग्वेज में भी सिर्फ, सिर्फ एक एक लाइन में बोल के निकल जाता, बहुत टेक्निकल लैंग्वेज में, ठीक है, तो वो तो एक तो डिक्शनरी लेके बैठना पड़ेगा आपको, दूसरी बात उस डिक्शनरी में से भी मीनिंग ढूंढ ढूंढ करके ढूंढ ढूंढ करके फिर समझना पड़ेगा, हो सकता है समझाने वाला भी आपको ढूंढना पड़े, तो फिर मेरा आपके साथ बात करने का फायदा ही क्या हुआ, है ना। तो बहुत ज्यादा कड़वा लफ्ज भी छोड़ दीजिए, बहुत ज्यादा टेक्निकल भी छोड़ दीजिए, थोड़े थोड़े अलग जगह जगह पर थोड़े थोड़े टेक्निकल शब्द का इस्तेमाल कीजिए। अगला, शॉर्ट सेंटेंस का इस्तेमाल कीजिए। कौन से? शॉर्ट सेंटेंसेस, छोटे छोटे सेंटेंसेस, और बहुत ज्यादा शॉर्ट सेंटेंसेस का इस्तेमाल मत कीजिए, जगह जगह पर एकदम प्रॉपर वे में, ठीक है।
हाँ, the most important thing, next point, correction of facts. इस पॉइंट पर आपने देखा होगा बहुत सारे मीडिया चैनल को माफी मांगनी पड़ती है, पहले दिखा देते हैं बाद में माफी मांगते हैं। तो इसका इस्तेमाल, इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। और कई बार जो है कई लोगों को इस, इसके बारे में शर्मिंदगी झेलनी पड़ती है, गलत खबरें उड़ा दी फिर उसके बाद माफी मांग रहे हैं। तो correction of facts is the most important in the communication process. तो करेक्शन ऑफ फैक्ट्स पे ध्यान बहुत ज़्यादा देना है, फैक्ट्स को बहुत पढ़ना है, बहुत ज़्यादा पढ़ना है, बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, ठीक है। The next one is time correction is most important. कौन से टाइम पर कौन सा पंच मारना है ये आपको ख्याल रहना चाहिए, ये आपको कॉमेडियन सिखा देंगे। कॉमेडियन के पास जो एक बहुत अच्छी, बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है वो होता है पंच, पंच टाइम। कौन से टाइम पे कौन सी बात बोलनी है कि पब्लिक हंसेगी, ये आपको कॉमेडियन से सीखना चाहिए। The next one is point is consideration. जैसे मैंने अभी बताया कि सामने वाला क्या सुनना चाहता है और किस लैंग्वेज में सुनना चाहता है। मान लीजिए आपको आ, मैं समझा रहा हूं और हिंदी और इंग्लिश मिक्स करके समझा रहा हूं, यही बात मैं इंग्लिश में समझाता मान लीजिए प्रॉपर इंग्लिश, या मान लीजिए मैं भोजपुरी में समझा रहा हूँ, ठीक है, तो समझ समझाने वाले का जो मैक्सिमम है उसमें से मेरे ख्याल से 10 से 15 लोग भोजपुरी जानते हैं, 10 से 15% लोग इंग्लिश जानते हैं, 10 से 15% लोग भोजपुरी जानते हैं। इनको छोड़ करके बाकी लोग हिंदी हिंदी इंग्लिश मिक्स जानते हुए हैं, न ज़्यादा इंग्लिश जानते हैं न ज़्यादा हिंदी जानते हैं, दोनों मिक्स जानते हैं। तो इसलिए मैंने कंसिडर किया कि हिंदी और इंग्लिश के मिक्स प्रॉपर लैंग्वेज को मिला करके समझाया जाए। इससे क्या होगा, इंग्लिश वाले भी समझेंगे, हिंदी वाले भी समझेंगे, भोजपुरी वाले भी समझेंगे और मगही वाले भी समझेंगे, उधर गुजराती वाले, इधर राजस्थानी, कोई भी हो, पंजाबी, हरियाणा, हिंदी, उर्दू, सब समझेंगे, ठीक है। तो कंसिडरेशन का खास ख्याल रखा जाए कम्युनिकेशन प्रोसेस में कि सामने वाला किस लैंग्वेज में सुनना चाहता है, किस वे में सुनना चाहता है। And the last one point is completeness of facts. जब आप कप, अ, किसी भी Communication प्रोसेस में हैं तो उसमें ख्याल ये रखिए कि जब क्लोज कर रहे हैं आप बात को, तो सामने वाले को ये बात समझ में आनी चाहिए कि क्लोज कर रहे हैं, बात को ख़त्म कर रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि लोग बात ख़त्म कर देते हैं, अभी तक जो है ये बात आपको अम, अम, किससे सीखनी चाहिए, ये बात आपको राइटर्स से सीखनी चाहिए। जब कहानी या, या कविता को जब ख़त्म करते हैं तो इतने अच्छे अंदाज में ख़त्म किया जाता है कि उसके बाद ऐसा समझ में आए कि एक ख़त्म हुआ है, दूसरी शुरू होने। ओके, तो ये बात जो है, ये जितनी बातें थी तो मैंने आपको बता दिया। Way ways to make it effective, मतलब कम्युनिकेशन प्रोसेस को इफेक्टिव बनाने का, प्रभावी बनाने के कुछ तरीके थे जो मैंने आपको बताए। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो फिर बता दीजिए, कुछ नहीं पसंद आया हो वो भी बता दीजिए ताकि आगे आगे उसको सुधारा जा सके।